Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को subscribe और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बालों को हेल्दी बनाने के लिए हम तरह तरह के कंडीशनर्स अपने बालों पर अप्लाई करते हैं और उन कंडीशनर्स को अप्लाई करने के बाद भी जो हमारे बाल होते हैं उनकी फ्रिजीनेस और उनका रूखापन कहीं नहीं जाता, जिससे कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि अब हम क्या करें। तो गाइज़, आज मैं आपको कंडीशनर्स के जो अप्लाई करने की गलतियां करते हैं आप, वो बता रही हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आप क्या आप अपने स्कैल्प को देखिए, अपने हेयर्स को देखिए और आप उसके अकॉर्डिंग अपने conditioner को चूज़ कीजिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रूखे हैं और ड्राई हैं और कर्ल हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग देखिए, आप अपने हेयर्स को देखिए और अपने स्कैल्प को देखिए, आप उसके अकॉर्डिंग अपना conditioner चूज़ कीजिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं और एकदम से ऑयली हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग देखिए कि आपके हेयर्स को कौन सा conditioner सूट आता है। कभी भी गीले बालों में आपको कॉम नहीं करना है, चाहे आपने conditioner ही क्यों ना अप्लाई किया हो। आप हल्के हाथों से फिंगर्स से उन्हें सुलझाइए और थ्री टू फाइव मिनट्स से ज़्यादा अपने बालों में conditioner को नहीं रखना है, चाहे शैम्पू हो या conditioner हो, अच्छे से बालों में से निकाल देना है। और आपको अपने बालों को बहुत मतलब एक दो बार धोइए और उसके बाद में निकाल दीजिए। आप अपने बालों को नेचुरली तरीके से ड्राई होने दीजिए, कभी भी उन पर हेयर ड्रायर का यूज़ मत कीजिए। इन सिचुएशन कभी-कभी आपको अगर करने हैं तो वो बात अलग है, बट आप मैक्सिमम टाइम अवॉइड कीजिए। आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत ज़्यादा मजबूत होंगे और बहुत ज़्यादा शाइनी होंगे। अगर आपके बालों में स्प्लिट एंड्स हैं तो आप उन्हें टाइम टाइम पर काटते रहिए। इसके लिए कोई शैम्पू नहीं है। बालों में हेयर रोलर और आपके बालों में जो आप हेयर स्ट्रेटनिंग करते हैं आप उसको भी अवॉइड कीजिए। जितने भी गैजेट्स होते हैं हमारे हेयर्स के लिए, ये सभी, इन सभी को आपको अवॉइड करना है। मैक्सिमम टाइम आप अवॉइड कीजिए। जब आप अवॉइड करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत ज़्यादा शाइनी और सिल्की हो जाएंगे। हल्के गीले सूखे बालों में आपको कॉम करना है। आपके बालों को conditioner बहुत ज़्यादा हाइड्रेट करता है, मॉइस्चर देता है, सॉफ्ट और स्मूथ बना देता है, एकदम सिल्की सा कर देता है आपके बालों को और आपके बाल बहुत ज़्यादा आपको एकदम सॉफ्ट लगते हैं अगर आप फिंगर्स डालते हैं। सो गाइज़, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।